द्रिश्टी आईएस द्रिश्टी आईएस कोचिंग कैसी है इसकी online offline classes कैसे है इसकी test series कैसी है इसके notes कैसे है इसकी branches कहां कहां पर है और इसकी classes कैसी चलती है इसके बारे में मैं अपने अनुभों आपके साथ साजा करना चाहूंगा इस वीडियो पे चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के दिल्ली में अगर हिंदी मेडियम की त्यारी करना चाहता है तो वो दिल्ली का नाम लेता है और दिल्ली में अगर हिंदी मेडियम की त्यारी करना चाहता है तो दिल्ली में अगर हिंदी मेडियम की त्यारी करना चाहता है द्रिष्टी IS मुखरजी नगर में इसका मेन ब्रांच है, हेड ओफिस है मुखरजी नगर, जी टीवी नगर यानि गुरु तेग बहादूर मेट्रो स्टेशन से 4 किलूमेटर दूरी पर 4 से 5 किलूमेटर की दूरी पर है, अगर आप वहाद गुरु तेग बहादूर मेट्रो स्टेशन पर रहे हो तो 10 रुपए का आपको चार्ज पड़ेगा, वहाँ से आपको मुखरजी नगर ले आ दिया चाहेगा वहाँ पर आटोज मिलती है, इसके अलावा दृष्टी आईएस का जो क्लासे चलती है, वो दृष्टी आईएस मुखरजी नगर में भी क्लासे चलती है एक किलोमीटर का डिस्टन्स है वर्धमान में नेरु बिहार में इसकी क्लासे चलती है क्लासे में इसकी जो फैकल्टी है फैकल्टी को हूँ one of the most most talented लोगों की फैकल्टी है जिसमें मरिकान सिंग जैसे मरिकान सर जैसे महान दिगज इतिहासकार और कुमार नलिन भी अभी जोईन किये हैं ये भी दिगज इतिहासकार है और विकास दिबिकिर्ती के मार्ग दर्शन में किया गया है विकास दिविकृति इसके CEO है और अक्सर उनके वीडियो आप देखे होंगे अगर आप सिविल त्यारी कर रहे हो तो उनके वीडियो नहीं देखे हैं तो समझ लेजे कुछ नहीं देखें वो अपने मार्ग दर्शन में आपको बताएंगे निबंध लिखना बताते हैं और सारी चीजे बताते हैं उनका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ वो जिस तरीके से कितनी सरलता से किसी चीज को समझा देते हैं वो ऐसा सायद कोई नहीं समझाया होगा द्रिष्टी IS की कोचिंग की कोचिंग की नोट्स होती है दो तरीके की नोट्स द्रिष्टी IS निकालता है दो तरीके की एक होता है जो प्रिंटेड नोट्स होता है जो पीडिएफ में मिलता है दूसरा होता है जो की नोट्स मार्केट में उपलब्द होते हैं जो प्रिंट के लिए मेरे पास कुछ notes हैं जैसे कि एक quick revision करके quick revision करके quick series चलाती है द्रिष्टी यह notes अगर आप शुरुआती दोर में हैं तो यह notes जान लीजे one of the best notes होती है किसी वी चीज की यह मेरे पास भारती अर्थविवस्ता है इसके अलावा अगर आप भारती अर्थविवस्ता भी बहुत बहतरीन तरीके से छोटे में लिखा गया है इसके अलावा आप environment की अगर द पूरी सीरीज है IS PCS की पूरी सीरीज है करीब इतनी book आती है इनकी और इतने book हैं कि अगर आप bookी पढ़ रहे हो तो आपको कहीं और जाने की जूरत नहीं कोई class करने की जूरत नहीं होगी दृष्टी IS की notes इतनी बढ़िया होती है साथी साथ आप ये भी जानियेगा कि उन्होंनी system बना रखा है जब आप उसके numbers पे phone करोगे तो वहाँ पे आपको system में मिलेगा कि आप सिर्फ notes लेना चाहते हो तो वह भी मिल जाएगा दृष्टी IS का जो test series होता है test series भी top 10 में आता है top 1 नहीं कहूंगा मैं top 10 कहूंगा क्योंकि मैं अपनी अनुभर से कह रहा ह इमानदारी से देखिए आपके शाथ मैं यहां पर सच बात करने आया हूं मुझे किसी ने कहा नहीं है कि दृष्टी IS के बारे में बाते करें और ना मैं दृष्टी IS में class किया हूं लेकिन आप से सच्चाई रूबरू करूंगा जो experience है मेरा यहां पर डेंड साल रहते रह में ठीक है दृष्टी IS के साथ साथ अनेक कोचिंगे हैं जो कि आपको यहां पर वीडियो दिखेगा जो मैं अब इस्क्रीन पर वीडियो दिखा रहा हूं वह है अब चलिए बात करते हैं इसके फी स्ट्रक्चर की कि फी स्ट्रक्चर कैसा होता है इसका दृष्टी IS का 30,000 से होता है और इसके बारे में आपको एक PDF मैं प्रोवाइड कर रहा हूं PDF आपके श्क्रीन पर देखा रहा हूं वह आपको पूरी तरह बता देगा कि कितनी फीस है बाकी यह वीडियो आप अगर करेंड में देख रहे हो तो यह ठीक है अगर कुछ दिन बात देख रहे ह इनकी अलावा दृष्टी आईस के अलावा दिल्ली में हिंदी मीडियम की कोचिएं कोन से उनकी भी बाते कर लेते हैं दृष्टी आईस के अलावा वीजन है जो की वीजन की क्लासेश पहले जो थी पहले वीजन जो है वो इंगलिस मीडियम का है लेकिन उसने हिंदी मीडि है current affair current affair द्रिश्टी IS 110 रुपए का current affair निकलता है market में साहद 90 से 100 के बीच मिल जाती है वो one of the most important thing है किसी भी परिछारती के लिए पत्रिका कहूं पत्रिका पढ़ने के लिए दूसरी बात द्रिश्टी IS का printed notes बहुत important होता है और द्रिश्टी IS के quick notes जो है यह important है इसके अलावा एक main series आती है द्रिश्टी IS की कहीं दभी होगी मैं निकलना भूल के आपको दिखा देता द्रिश्टी IS की एक main series आती है जिसमें बहुत ही बहुत भेतरीन तरीके से समझाया गया है की कैसे mains त्यारी करें इसके अलावा दिखास दिखिर्टी के मार्ग दर्शन में निबंध लेखन की निबंध के sample के करीब इतनी मोटी सी किताब एक market में उपलब्ध है वो भी बहुत बेतरीनों इसको मैं पढ़ता हूँ मेरे पास उपलब्ध है मैं स्वयम पढ़ता हूँ दूसरी बात आपको online और offline classes की बाते करनी थी जो मैं शुरुआती दौर पे खा online classes वर्धमान में चलती है करीब 400-400 लोग class में उपलब्ध होते है class में हाथ उठा के सवाल पूछने की जाज़त नहीं होती है आपको चिक लिखे एक परची में लिखे सर तक आपको अपना question पहुचाना होता है आप दे दोगे पास कर दोगे पहुच जाएगा और last में discuss करते हैं question को class में no doubt class बड़े हैं लेकिन उसमें जगह जगह पे projector लगाए जगह हैं जिससे आपको class देखने में कोई अपत्ती नहीं होगी कोई भी चीज ऐसा नहीं हो गया कि दूर की वज़ा से ना दिखेंगा साथ ही साथ district is की एक शिंखला है जो offline classes के नाम पर है online classes के नाम पर है online classes के नाम पर यह pen drive course चलाती है एक फीस के बाद आपको pen drive दिया जाएगा pen drive में पूरी class जो आपने लिया हुआ है जिसकी आपने मांगी है जिसने फीस जमा किया उतनी हिसाब से आपको pen drive दिये जाएगा जिसको आप तीन बार केवल तीन बार उसको देख सकते हो तीन बार देख सकतो, तीन बार से ज्यादा नहीं देख सकतो, यह बात ध्यान रखिएगा, अगर आप ने आधा देखा, फिर cancel कर दिया, फिर आधा देखा, फिर cancel कर दिया, तीनी बार देख सकतो एक video को, उसके बाद जानकारी के लिए ओफिसियल साइट पे चले जाएगा वहाँ पे धिख जाएगा और अगर कुछ मैं भूल भी रहा हूं तो प्रीस कमेंट करके मुझे बताईएगा वीडियो कैसा लागा इसके वारे में बताईएगा उमिद कर रहा हूं मैंने अच्छी कोशिस की है और अध हर एक चीज जैसे की नोट्स कहां से लेने हैं कौन से नोट्स कितने हैं ओप्सनल की क्या स्ट्रेटजी है एक मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ आज ही कल में आपको मिल जाएगा ओप्सनल कैसे चूज करें यह होगा